अब क्रीम contouring के लिए हम इनका talk matte lip crayon use करेंगे in the shade brick Blair. Contouring हमेशा कान के पास से स्टार्ट होनी चाहिए। डायरेक्शन आपका होना चाहिए आपकी लिप्स की तरफ एंड आधे रास्ते आके आप रोक देंगे। फॉरहेड को छोटा दिखाने के लिए भी contouring करते हैं। नोज़ को एक स्लिम इफेक्ट देने के लिए दो पैरेलल लाइंस ड्रॉ करते हैं। जितनी पास ये लाइंस एक दूसरे के होंगी उतनी पतली एंड स्लिम नोज़ लगेगी। एक शार्प जॉ लाइन के लिए यहाँ पर एक एल शेप का एंगल क्रिएट करेंगे। स्टार्ट करेंगे कान के पास से एंड चिन तक लेके जाएंगे। इसको ब्लेंड करेंगे हम इनकी contouring ब्रश से। आप देख सकते हैं ये contouring काफ़ी आसानी से स्किन में मेल्ट हो जाता है। जॉ लाइन में एक एंगल क्रिएट करते हुए ब्लेंड करेंगे एंड फॉरहेड कॉन्टोर को अपवर्ड्स ब्लेंड करेंगे। अपवर्ड्स ब्लेंड करने से आपकी हेयर लाइन में प्रोडक्ट जाके ब्लेंड हो जाता है। ये प्रोडक्ट परफेक्ट है क्रीम contouring के लिए। चीक्स पे भी अपवर्ड ब्लेंड करते हैं जिससे चीक बोन काफ़ी चिजल्ड लगती है एंड जॉ लाइन पे एंगल क्रिएट करेंगे।